अजवाइन को अगर आपने इस तरीके से भून कर पीस कर खा लिया, जिस तरीके से मैं वीडियो में आपको आगे दिखाने वाली हूँ, बहुत ही शानदार तरीका है और आप सालों से जमा अपने पेट की चर्बी या फिर पूरे शरीर की चर्बी को घी की तरीके से आसानी से कुछ ही हफ्तों में पिघला के शरीर से बाहर कर सकते हैं, वो भी बिना किसी डाइटिंग के और बिना किसी एक्सरसाइज के। बहुत ही यूज़फुल रेमेडी है। हम आज एक ऐसी होम रेमेडी तैयार करने वाले हैं जिसे बनाकर पीने से सिर्फ मोटापा ही नहीं, इसके अलावा भी आपको शरीर के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट होंगे, जो कि वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगी। तो वीडियो आप स्किप मत करिएगा, धीरे धीरे मैं करके एक एक इसके इंपॉर्टेंट स्टेप आपको बताने वाली हूँ और इससे क्या फ़ायदा होने वाला है वो भी बताने वाली हूँ। वीडियो देख के तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि ये एक fat cutter drink है, यानी कि शरीर से चर्बी मोटापा निकालने वाली ड्रिंक है। लेकिन इसके अलावा भी इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट हैं जिसे देखकर सुनकर आप चौंक जाएंगे और आपको लगेगा कि ये वीडियो देखना आपका सार्थक हो गया। तो अगर आपके शरीर से सालों से चर्बी नहीं जा रही, स्पेशली पेट वाले हिस्से से नहीं जा रही है, आपने अगर इस तरीके से अजवाइन को यूज़ कर लिया, और अजवाइन कोई दोस्तों इतनी महंगी चीज़ भी नहीं, हम सभी के घर पे नॉर्मली होती है, बट ये मैजिकल रेसिपी हमें पता नहीं होती है तो हम उस तरीके से इसका इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। लेकिन रेगुलरली आपको करना है, दिन में एक से दो बार ही करना है। आप इसका जो रिज़ल्ट है उसको देखकर चौंक जाएंगे और आकर मुझे thank you बोलेंगे। बहुत ही अमेजिंग ये चीज़ है। इसे पीने के बाद आपके बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे अजवाइन को मैंने लिया है। अजवाइन अच्छी क्वालिटी का लें, साफ़ सुथरा लें और एक बार फिर भी इसे छन्नी से छान के साफ़ कर लें ताकि कोई इम्प्योरिटी है वो हट जाए। फिर इसे हम निकाल लेंगे। हम सभी को पहले से ही पता है दोस्तों कि अजवाइन वज़न घटाने के लिए बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट है, लेकिन इसके अलावा इससे अगर आपके मतलब आपको कब्ज़ रहती है या फिर ब्लोटिंग रहती है शरीर में, पेट में, और आपके पाचन तंत्र के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सिर्फ वज़न ही नहीं, इसके अलावा भी इसके बहुत सारे गुण हैं और इसे किस तरीके से भून कर पीस कर इस्तेमाल करना है, इसमें और भी कौन से इंग्रेडिएंट्स मिलाने हैं जिससे आपका वज़न तेज़ी से कम हो, इसी वीडियो में मैं बताऊँगी। अगर आपको जैसे पेट में प्रॉब्लम रहती है, कब्ज़ बनी रहती है, एसिडिटी की समस्या रहती है, तो आप थोड़ी सी अजवाइन ऐसे ही लेके इसमें अगर आप थोड़ा सा काला नमक मिला के, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, जितनी अजवाइन ली है इसमें इतना काला नमक मिला ले, काला नमक ही ले, सफ़ेद वाला सॉल्ट नहीं। इसे हल्के से ल्यूक वार्म वाटर यानी कि गुनगुने पानी के साथ पी लेंगे ना, तो आपकी कब्ज़ और एसिडिटी की समस्या काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाएगी, बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। ये आप खाने के बाद कर सकते हैं, दो टाइम कर सकते हैं, सुबह और शाम। अब चलिए शुरू करते हैं कि वज़न घटाने वाला इसके साथ हम कैसे बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे अजवाइन को साफ़ कर लिया है, इसे हम डाल देंगे कढ़ाई में, और कढ़ाई में डालने के बाद एकदम धीमी आंच पे इसको आपको हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है, यानी कि हल्का सा भून लेना है। बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज होने तक नहीं भूनना है, बस इतना भूनना है कि आपको इसकी खुशबू थोड़ी थोड़ी फील होने लगे, आने लगे अपने आप ही। धीमी आंच पे भूनें, ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं, क्योंकि अजवाइन के जो एसेंशियल ऑयल होते हैं वो धीमी आंच पे ही बाहर निकलते हैं। सिर्फ अजवाइन के ही नहीं दोस्तों, आप कोई सा भी मसाला अगर कभी भी भून रहे हैं तो कोशिश करें कि हमेशा धीमी आंच पे भूनें, तभी वो अपने एसेंशियल ऑयल को अच्छे से रिलीज़ करता है और उसका हेल्थ बेनिफिट आपको मिल पाता है। तो इसलिए धीमी आंच पे भूनना ज़रूरी है। अब इसे निकाल के हम थोड़ा सा ठंडा होने तक का वेट करेंगे। ये देखिए मैंने बहुत ज़्यादा कलर नहीं चेंज किया है अजवाइन का। इसे अच्छे से भून के हम ले लेंगे और इसे एक प्लेट पे फैला लेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद ही इसमें हम बाकी की चीज़ें मिलाएंगे। ये देखिए इसे मैंने फैला दिया है। से पाँच मिनट हम वेट करेंगे, फिर उसके बाद इसमें हम डालेंगे करीबन एक से डेढ़ चम्मच के जितना मेथी। मेथी भी हमारे पाचन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसके अलावा अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम है उसमें भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसमें डालेंगे एक चम्मच के जितना दालचीनी का पाउडर। इसके अलावा इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच के ही जितना भुना ज़ीरा पाउडर। और इसके बाद इन सारी चीज़ों को आपस में एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसको हम डाल देंगे मिक्सर ग्राइंडर जार में और इसका हमको पाउडर बनाना है। अब ये चीज़ एकदम ठंडा होने के बाद ही करना है, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बोला, उसका भी रीज़न मैं आगे आपको बता रही हूँ। इसे हम डाल देंगे मिक्सी में और इसका एकदम बारीक पाउडर बनाना है। हर बार मैं बोलती हूँ कि कोर्स पाउडर बनाना है, लेकिन इस बार आपको एकदम बारीक पाउडर बनाना है। आ, तो इसे बस मैंने पीस लिया है अच्छे से, एकदम महीन पाउडर। अगर ये ज़रा सा भी गर्म होता दोस्तों तो अंदर ही मिक्सी के अंदर कभी-कभी पीसते वक्त ना मसालों का जो गर्माहट होता है उससे भाप सी बन जाती है और मसालों में मॉइस्चर वापस से आ जाता है, जिससे आपका ये पाउडर ज़्यादा दिन तक चलता नहीं। और मॉइस्चर वाली चीज़ों में आपको पता है बहुत जल्दी कीड़े वगैरह लगते हैं, तो इस वजह से इसका कम्प्लीटली ठंडा करना बहुत ज़रूरी है ताकि इसमें नमी बिल्कुल भी ना बने, पीसते वक्त कोई भाप ना बने। तो बस इसे अब हम तुरंत ही पीसने के बाद एक जार में भर लेंगे, एयर टाइट जार में। और आप इसको मतलब बाहर ही फ्रिज व्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, बाहर ही रूम टेम्परेचर पे ही महीनों तक रख सकते हैं। अगर आपने एक पाउडर एक बार ये पाउडर बना लिया तो चार से पाँच महीने की छुट्टी हो जाती है दोस्तों। उसके बाद इसको वापस से बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जब ख़त्म हो आप वापस से फिर से बना के भर के रख सकते हैं। और थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में आपको लेना होता है। तो पाउडर तो हमने यहाँ पे बना लिया दोस्तों। अब मैं आपको सिखाती हूँ कि इसकी चाय कैसे बनानी है, जो कि आपको किस तरीके से लेनी है आगे मैं बता रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक गिलास के जितना पानी लिया है, इसमें करीबन दो कप के जितना आपकी चाय बन के रेडी हो जाएगी। आप चाहे एक डेढ़ गिलास के जितना ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के जितना ये पाउडर, आधे चम्मच से हल्का सा ज़्यादा लिया है मैंने क्योंकि दो कप के जितना इसमें चाय बन के रेडी होगी। इसे डाल देंगे इसमें और बस इसके इसको हम उबाल आने तक का वेट करेंगे। ये देखिए पानी थोड़ा थोड़ा गर्म होने लगा है, हल्का हल्का सा झाग इसके ऊपर आपको इसका मसालों का दिखना शुरू हो जाए तो उसके बाद आपको दो से तीन मिनट इसको हाई फ्लेम पे और पकाना है, ताकि जो भी मसाले हैं उसका जो एक तरीके से अर्क होता है, एसेंस होता है, वो आपके पानी में आ जाए और इसकी जो चाय है पूरा मतलब सारे मसालों के गुणों से भरपूर बने और आपको सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिल पाएँ। इसके साथ जो हमने सिनेमन यानी कि दालचीनी का पाउडर डाला है, मेथी डाला है, ज़ीरा डाला है, उसके भी अपने अलग बेनिफिट्स होते हैं। सिनेमन में एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। आपको जैसे बार बार ज़ुकाम, सर्दी ज़ुकाम हो या फिर वायरल बहुत जल्दी हो जाता है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा लाभकारी होता है। इसके अलावा मेथी पाचन तंत्र के लिए भी अच्छा होता है और शरीर में कोलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर भी कंट्रोल करने के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके अलावा जो हमने ज़ीरा डाला है, ज़ीरे में मतलब जो वज़न को कम करने की प्रॉपर्टी होती है, उसके अलावा आपका कोलेस्ट्रॉल, शुगर वो भी बहुत अच्छे से बैलेंस करता है। आपकी स्किन बहुत अच्छी होती है, आपके बाल बहुत अच्छे होते हैं। तो इसमें हमने जितनी भी चीज़ें डाली हैं आपके शरीर के लिए एक तरीके से रामबाण औषधि का काम करेंगी। तो आप अगर इस तरीके से एक बार इसको बना के पियेंगे, एक बार नहीं मतलब दिन में आपको दो बार खाने के बाद आपको इसको लेना ही लेना है, आधे घंटे बाद। सुबह ले लें आप या फिर दोपहर में ले लें और रात में ज़रूर लेना है सोने से पहले। और इसके साथ आपको चटर पटर नहीं खाना है दोस्तों, कोशिश करेंगे कि फ्राइड फूड वगैरह अवॉइड करें। अगर एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं, थोड़ा सा कम से कम घर में दस मिनट की पंद्रह मिनट की दिन में वॉक ज़रूरी है। ये नहीं कि दिन भर बेड पे लेटे हुए हैं, बिल्कुल भी कोई फिज़िकल मूवमेंट नहीं है। मैं एक्सरसाइज करने के लिए नहीं बोल रही हूँ, लेकिन एटलीस्ट थोड़ा चलना फिरना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए यहाँ पे इसकी चाय हमने छान ली है। आप चाहे तो इसमें शहद मिला सकते हैं, बट मैं प्रेफर नहीं करती हूँ। आप चाहे तो मिला सकते हैं अगर आपको अच्छा लगता हो। शहद के भी अपने बेनिफिट्स होते हैं, अगर आपको थोड़ा सा मीठा पसंद है आप डाल सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन नींबू डालना मस्ट है दोस्तों, नींबू ज़रूर डालें। नींबू से जो ये वज़न घटाने में आपको हेल्प करेगा, उसकी जो प्रक्रिया है वो और ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। और ये जो ड्रिंक है ये पीने में तो टेस्टी लगती ही लगती है। ऐसा नहीं है कि हमने ये कोई आ, मतलब fat cutter drink बनाई, आपको इसको पीने में बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा। ये आप आराम से पी सकते हो, टेस्टी लगती है। तो दोस्तों अगर आज का वीडियो देख के आपको ज़रा सा भी, थोड़ी सी भी हेल्प मिली है, आप इसको ट्राई करिए और आने के बाद अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कर सकते हैं। और लेकिन साथ में जो मैंने चीज़ें बताई हैं वो भी करनी है। ये नहीं कि सिर्फ इसके भरोसे और साथ में आप फ्राइड फूड वगैरह बहुत ज़्यादा खा रहे हो तो उतना असर ये नहीं करेगा। खाने पे कंट्रोल करें, दस पंद्रह मिनट की वॉक करें, एक्सरसाइज की वैसे कोई ज़रूरत नहीं है। खाने खाने का पोर्शन आप कंट्रोल कर सकते हैं और सुबह शाम आप इसको लेंगे तो आपको खुद ही दो से तीन हफ्तों में अपने शरीर में फ़र्क दिखेगा। तो दोस्तों अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो, इसी तरीके के और भी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन है उसको भी याद से दबा दीजिएगा।
मैं।
मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।